movie की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि हर साल 80 लाख टन से ज़्यादा कचरा समुद्र में फेंक दिया जाता है, जिसमें बहुत बड़ा हिस्सा न्यूक्लियर वेस्टेज का है, जो कि सीधा समुद्र में रहने वाले जीवों के लिए खतरा बन सकता है, यहाँ तक कि उनके जीन्स में भी बदलाव कर सकता है। हमें एक बीच का सीन दिखाया जाता है जहाँ कुछ लोग वेकेशन के लिए आए होते हैं। सब लोग काफी खुश थे और बहुत इंजॉय कर रहे थे। इसी बीच हम एक कपल को देखते हैं जो कि अपना वेडिंग फोटोशूट करा रहे होते हैं। कुछ काफी अच्छा चल रहा था। उसी समय कुछ लोग नोटिस करते हैं कि पानी में बुलबुले आ रहे हैं और देखते ही देखते समुद्र से बहुत सारा कचरा निकलकर बाहर आने लगता है। बहुत ज्यादा शॉकिंग था क्योंकि नॉर्मली ऐसा कभी होता नहीं है। लोग ये देखकर काफी घबरा जाते हैं और अपनी जान बचाकर भागने लगते हैं। समुद्र से एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर निकलकर बाहर आता है और लोगों को मारने लगता है। मॉन्स्टर एक लड़के के मुंह के अंदर अपना टेंटिकल डाल देता है, जिससे उसके डीएनए में चेंजेस आने लगते हैं और वो म्यूटेंट हो जाता है। वो लड़का जो पूरी तरह से म्यूटेंट हो चुका था लोगों पर अटैक करने लगता है। कपल भी यहाँ से भागने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन इस लड़की के हस्बैंड को वो मॉन्स्टर पकड़ लेता है और अपनी तरफ खींच लेता है, उसको मार देता है और वो लड़की बस देखती रह जाती है। कहानी तीन साल आगे बढ़ती है और हम ओशन के बीच एक कार्गो शिप को देखते हैं। कैप्टन और सब क्रू मेंबर सेलिब्रेट कर रहे होते हैं क्योंकि आज कैप्टन का बर्थडे था और वो जल्द ही रिटायर भी होने वाला था। उनके साथ वो लड़की सुमीना भी थी जिसको हमने पहले भी देखा था, क्योंकि अभी शिप पर डॉक्टर है। कुछ काफी अच्छा चल रहा था, लेकिन कैप्टन का बेटा बोयांग एक रोज जिनडोंग से लड़ाई करने लगता है। बोयांग अपने पिता के रिटायरमेंट के बाद शिप का कैप्टन बनना चाहता था, लेकिन उसके पिता ऐसा नहीं चाहते थे क्योंकि वो जिनडोंग को ज्यादा काबिल और रिस्पॉन्सिबल मानते थे। वो अपनी जगह जिनडोंग को ही कैप्टन बनाना चाहते थे। इसके बाद हम शिप के कुक को देखते हैं जो कोपिट में बैठकर खाना खा रहा होता है। फिर उसके ऊपर कोई अजीब चीज गिरने लगती है। जब वो ऊपर देखता है तो वहाँ था वो बहुत बड़ा मॉन्स्टर कि उसके मुंह में अपना टेंटिकल डाल देता है और उसके बाद उसके डीएनए में चेंजेस होने शुरू हो जाते हैं। सबको अलर्ट करने के लिए बटन प्रेस करता है, जिसे देखकर वहाँ एक लड़का आता है। लड़का जैसे ही रूम के अंदर आता है कुक उस पर अटैक कर देता है कि वो भी अब पूरी तरह से म्यूटेंट हो चुका था। इसी समय जिनडोंग और बोयांग उस लड़के को बचाने आते हैं, उस म्यूटेंट को एक नेट में पकड़कर बाहर ले आते हैं। ये देखकर सब लोग काफी शॉक हो जाते हैं। कैप्टन सुमीना से उसको चेक करने को कहता है। सुमीना जब उसकी बॉडी से ब्लड लेती है तो वो पूरी तरह से ग्रीन हो चुका था। मीना सबको बताती है कि ये पैरासाइट्स है जो कि दिमाग पर हावी होते हैं और हमारे जीन्स को भी बदल देते हैं। डोंग उससे पूछता है कि फिर ये ठीक कैसे होगा। तो मीना बताती है कि मैं जेनेटिक मॉडिफिकेशन करके इसको ठीक कर सकती हूँ, पर ये टेस्ट मैंने कभी इंसानों पर नहीं किया। इतने में हम देखते हैं कि वो म्यूटेंट नेट से बाहर आ चुका है।
लोग उससे बचते हुए शिप के अंदर जाने लगते हैं, लेकिन वो म्यूटेंट उनका पीछा नहीं छोड़ता। पूरन जिनडोंग उसको धक्का देकर एक कमरे में बंद कर देता है। कैप्टन वहाँ मौजूद एक लड़के जुडोंगबी से सबसे पास वाला पोर्ट पता लगाने को कहता है और जब वो बाहर जाता है पता चलता है कि शिप पर समुद्री लुटेरे हमला कर चुके हैं। लुटेरे इनको हॉस्टेज बना लेते हैं और इनकी लीडर जिनडोंग से कॉपिट तक ले चलने को कहती है। जिनडोंग और वो लीडर वहाँ जाते हैं तो वो म्यूटेंट इन पर अटैक करने की कोशिश करता है, जिससे इन्हें बाहर वापस आना पड़ता है। कुछ ही देर में सुबह भी हो जाती है और ये सब लोग उन लुटेरों के कंट्रोल में थे। लोग इनको रिहा आइलैंड पर लेकर आते हैं और हम देखते हैं कि पानी से निकलकर दो मुंह वाली शार्क बाहर आ रही है। लेकिन तभी एक टेंटिकल बाहर आकर उसे पकड़कर पानी में ले जाता है। समुद्री लुटेरे इनको एक जगह पर ले जाते हैं, लेकिन जुडोंग भी मौका देखकर आजाद होकर वहाँ से भाग जाता है। लुटेरे एक लड़की शाओनी को एक कमरे में बंद कर देते हैं और बाकी लोगों को केज में बंद करके रख दिया जाता है। उनके आसपास काफी रोशनी की गई थी ताकि वो मॉन्स्टर इनको मारने आ सके। मॉन्स्टर तो वहाँ नहीं आता, मगर वो इन्फेक्टेड म्यूटेंट वहाँ आ जाता है। ये बारी बारी से सबको मारने लगता है। वो म्यूटेंट केज के दरवाजे को भी तोड़ देता है और बोयांग पर अटैक कर देता है। सब लोग मिलकर उसको रोकने की कोशिश करते हैं। इतने में लीडर आकर उस म्यूटेंट पर गोलियां चलाने लगती है, इससे वो नीचे गिर जाता है। डोंग भी उसके पास जाता है तो वो उसको भी मार देता है। इससे हमें पता चलता है कि उस पर गोलियों का कोई असर नहीं होता। लीडर इन सबको छिपने के लिए एक सेफ जगह पर ले जाती है। जब अगली सुबह ये लोग उस जगह से बाहर आते हैं तो उस म्यूटेंट को अपने सामने ही पाते हैं। वो फिर से इनके पीछे पड़ जाता है। लोग उससे बचने के लिए गाड़ी में बैठकर जंगल की ओर जाने लगते हैं, लेकिन मुसीबत वहाँ भी इनका पीछा नहीं छोड़ती कि कुछ नरभक्षी कीड़े इनके पीछे पड़ जाते हैं। इतने में वो म्यूटेंट भी वहाँ आ जाता है और कैप्टन पर अटैक करके उसको मार देता है। लीडर इन लोगों से कहती है कि मेरे पास एक बोट है और हम इस आइलैंड से निकल सकते हैं। ये सब लोग उस बोट में बैठकर जाने लगते हैं। जिन डोंग वापस नहीं जाना चाहता था क्योंकि वो उस मॉन्स्टर को मारना चाहता था। उन लोगों के साथ नहीं जाता और वापस उस किले में आकर गन्स चेक करने लगता है। इतने में हम देखते हैं कि बाकी लोग भी उसकी मदद के लिए वापस आ जाते हैं। ये सब लोग मिलकर उसको मारने का प्लान बनाने लगते हैं। इस पर सुमीना बताती है कि हमने म्यूटेंट ऑर्गेनिज्म पर अटैक करने वाला एक ड्रग बनाया था, हमें बस उस ड्रग को उसकी बॉडी में इंजेक्ट करना होगा और वो वापस नॉर्मल हो जाएगा। मीना ये भी बताती है कि वो ड्रग मेरे पास था पर वो बीच पर कहीं गिर गया है। भी लोग दो ग्रुप में बंट जाते हैं। बोयांग और शाओनी ड्रग ढूंढने जाते हैं और बाकी लोग मॉन्स्टर को बुलाते हैं। बोयांग को वो इंजेक्शन मिल जाता है और वहाँ वो म्यूटेंट भी आ जाता है। बोयांग उसको नीचे गिरा देता है और शाओनी उसकी बॉडी में इंजेक्शन इंजेक्ट कर देती है जिससे वो मारा जाता है। दूसरी तरफ वो बड़ा मॉन्स्टर भी आ चुका था। ये तीनों उस पर गोलियां चला रहे थे। गोलियों का उस पर कोई असर नहीं हो रहा था, बल्कि वो तो इन लोगों को उठा उठा कर पटक रहा था।
इस बीच वहाँ रखा ऑयल का कंटेनर गिर जाता है। इतने में बोयांग और शाओनी इंजेक्शन लेकर यहाँ पहुँच जाते हैं। बोयांग उस sea monster को इंजेक्शन लगाने आगे बढ़ता है, लेकिन मॉन्स्टर उसको अपने टेंटिकल से दूर फेंक देता है। शाओनी बोयांग को बचाने जाती है, लेकिन मॉन्स्टर के अटैक से वो दोनों भी मारे जाते हैं, क्योंकि हालत भी बहुत बुरी हो गई थी और वो मॉन्स्टर सुमीना को पकड़ लेता है। लेकिन वो अपना दिमाग लगाती है और वहाँ गिरे हुए ऑयल में आग लगा देती है, जिससे सबको लगता है कि वो मॉन्स्टर मर गया है। लेकिन ऐसा नहीं था, वो मॉन्स्टर जलने के बाद भी जिंदा था और उस पर आग का भी कोई असर नहीं हुआ। मॉन्स्टर जिनडोंग पर अटैक करता है, लेकिन वो आगे बढ़ता है और नीचे गिरे उस इंजेक्शन को उठा लेता है। मॉन्स्टर जैसे ही उसे अपनी ओर खींचता है, जिनडोंग इंजेक्शन को उसके सर में इंजेक्ट कर देता है। जैसे ही ड्रग उसकी बॉडी में जाता है, वो मॉन्स्टर मारा जाता है और ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है।